Good morning students. Today we are going to start our new exercise. Exercise number is 1.3. Okay, so th class में आप लोग का फर्स्ट चैप्टर में कौन सा एक्सरसाइज कर रहे हैं अपन आज? Exercise 1.3 third exercise. Okay, क्या है first question? Express each of the following decimal in the form P P by Q form. Okay, express each of the following decimal in the P by Q form. P by Q किसको बोलते हैं? rational numbers को बोलते हैं। किसको बोलते हैं? rational numbers को बोलते हैं। तो अपन को क्या करो बोल रहा, यहाँ पर थोड़े डेसिमल्स दे दिया, उसको rational numbers में कन्वर्ट करो बोल रहा। ओके, तो कैसा करते हैं, यहाँ पर देखिए पी क्या दिया अपन को फर्स्ट क्वेश्चन 0.57 दिया। तो 0.57 को पी बाई क्यू फॉर्म में कैसा लिखना हो, तो फर्स्ट पॉइंट निकाल के ये नंबर लिखना 057। क्या कर रही हूँ मैं, ओनली पॉइंट निकाल दे रही हूँ इसका 057 बाई, यहाँ के पॉइंट के बाद कितने नंबर्स है, टू नंबर्स है, तो कितने जीरोस डाल रही हूँ, टू जीरोस। यहाँ पर देखिए 0.176, तो मैं क्या कर रही हूँ यहाँ पर पॉइंट निकाल दे रही हूँ। पॉइंट निकाले तो क्या होता है 0176 बाई पॉइंट के बाद कितने नंबर्स है, थ्री जीरो, थ्री नंबर्स है, तो कितने जीरोस डालना मैं, थ्री जीरोस डालना। अंडरस्टूड। यहाँ पर 1.00001, तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना अपन को, ये पॉइंट निकाल के ओनली नंबर लिखना। Okay, 100001 by 100000, तो पॉइंट के बाद कितने जीरोस है, फाइव जीरोस है, तो इसलिए मैं क्या कर, कितने नंबर्स है, फाइव नंबर्स है, इसलिए मैं क्या कर रही हूँ, फाइव जीरोस डाल रही हूँ। यहाँ पर देखिए 25.125, तो इसको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल ये पॉइंट निकाल कर इसको ओनली नंबर लिखना 25125 बाई कितने नंबर्स के, सॉरी पॉइंट के बाद कितने जीरोस है, थ्री, कितने नंबर्स है, थ्री नंबर्स है, इसलिए मैं कितने जीरोस डाल रही हूँ, थ्री जीरोस डाल रही हूँ। ये आप लोगों का फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है। Coming to our next question, question number is 2. Express each of the following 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 decimals in the rational form P by Q. तो अपन को क्या यहाँ पर क्या दिया था, यहाँ भी सही डेसिमल्स दिया था और इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में रेशनल नंबर के फॉर्म में लिखो बोल के बोला था, लेकिन यहाँ पर भी दिया, लेकिन क्या है अपन को 0.9 बार बार दिया, नंबर डेसिमल्स के ऊपर बार है, बार है मतलब वो नंबर बार बार रिपीट होता, तो ऐसे नंबर्स को क्या बोलते हैं अपन, क्या बोलते हैं, non terminating, non terminating repeating decimal बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल बोलते हैं, क्योंकि ये, ये जो नंबर है इसको अगर डिवाइड करें तो अपन इसको ज़ीरो नहीं आता, ठीक है ना, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल। आने वाला नंबर ही बार बार रिपीट होते रहता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल बोलते हैं। तो नाइन बार, नाइन के ऊपर बार है तो इसका मतलब क्या है, ये नाइन बार बार रिपीट हो रहा मतलब। ओके, इसके ऊपर बार, फॉर एग्जाम्पल एट के ऊपर बार है तो एट बार बार रिपीट हो रहा है जैसा। ओके, तो मैं क्या कर रही हूँ, इसको जीरो पॉइंट बार निकाल कर nine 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 so on कितने बार भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं कितने बार लिख रही हूँ, तीन बार लिख रही हूँ उसको। तो लेट एक्स इक्वल टू ये जो बार निकाली वो नंबर को क्या कर रही हूँ मैं? एक्स इक्वल टू ले रही हूँ। X equal to zero point nine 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 this is our equation one तो इसको क्या कर रही हूँ मैं? इक्वेशन वन बोलकर ले रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए बार कितने नंबर्स के ऊपर बार है? ओनली वन नंबर के ऊपर बार है। तो अपन क्या करना है ये इक्वेशन वन को टेन से इंटू करना। अगर यहाँ पर टू नंबर्स को बार है तो किससे किससे इंटू करना? हंड्रेड से इंटू करना। अगर यहाँ पर थ्री नंबर्स के ऊपर बार है तो उसको थाउज़ेंड से करना। तो अब कितने नंबर्स के ऊपर बार है अपन को? ओनली वन नंबर के ऊपर बार है, इसलिए अपन क्या कर रहे हैं इसको टेन से इंटू कर रहे हैं। Okay here periodicity is one periodicity is one मतलब बार एक नंबर को है बोले जैसा, ठीक है? Is one equation one multiplying with ten both sides okay ten से क्या कर रहे हैं अपन? इक्वेशन वन को बोथ साइड इंटू कर रहे हैं। टेन से क्यों कर रहे हैं? क्योंकि बार एक नंबर को रहने से टेन से कर रहे हैं। ओके अंडरस्टूड तो x into ten equal to zero point nine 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 into ten तो x into ten ten x equal to nine point nine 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 point nine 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 कहीं को लिखी यहाँ पर टेन है। टेन बोले तो यहाँ पर कितने ज़ीरो है? वन ज़ीरो है। टेन में कितने ज़ीरोस रहते हैं? वन। तो यहाँ पर कितना कितने नंबर्स के बाद पॉइंट आना? वन नंबर के बाद पॉइंट आना। Nine point nine nine nine. Okay this is equation two. अब क्या कर रही हूँ मैं? सब्ट्रैक्ट। सब्ट्रैक्ट मतलब माइनस कर रही हूँ। ओके निकाल देना। सब्ट्रैक्ट मतलब माइनस करना। ओके तो इक्वेशन टू में से इक्वेशन वन माइनस कर रही हूँ मैं। ओके इक्वेशन टू क्या है? Ten x equal to nine point nine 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 है। ओके इक्वेशन वन क्या है? X equal to zero point nine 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 है। यहाँ क्या है अब? सब्ट्रैक्ट करना है इसको। क्या करना? माइनस करना। ओके अंडरस्टूड तो टेन एक्स में से एक्स निकाले तो कितने बचते हैं? फॉर एग्जांपल आपके पास टेन चॉकलेट्स आए तो आप एक चॉकलेट क्या करें? आपके फ्रेंड को दे दिए। ओके तो वह एक चॉकलेट आपके फ्रेंड को दिए तो रिमेनिंग कितने बचे आपके पास? नाइन चॉकलेट्स बचे। वैसे ही आपके पास टेन एक्स आए, वन एक्स आप क्या करें? आपके फ्रेंड को दे दिए तो आपके पास कितने चॉकलेट कितना एक्स बचे? नाइन एक्स बचे। तो टेन एक्स में से एक्स निकाल दिए तो कितना बचता? नाइन एक्स। तो नाइन पॉइंट ये गया तो नाइन में से नाइन गए तो ज़ीरो, नाइन में से नाइन गए तो ज़ीरो, नाइन में से नाइन गए तो ज़ीरो, ज़ीरो में से नाइन गए तो नाइन। ओके ज़ीरो में से अगर कौन सा भी नंबर निकाल रहे तो कितना वही नंबर आता। Okay something minus zero zero sorry nine. तो next nine x equal to nine. तो मैं आप लोगों को प्रीवियस क्लासेस में बोली थी कि L H S R H S, इधर लेफ्ट साइड है सो वालों को एल एच एस बोलते हैं, राइट हैंड साइड है सो वालों को क्या बोलते हैं? आर एच एस बोलते हैं। अगर एल एच एस की वैल्यू आर एच एस में गई, अगर एल एच एस में वो मल्टीप्लाई हो रही तो आर एच एस में जाके वो वैल्यू क्या होती? डिवाइडेड होती। अंडरस्टूड। तो यहाँ पर ऐसी ही नाइन यहाँ पर एल एच एस में है मल्टीप्लाई हो रहा, वैसे आर एच एस में गए तो वो नाइन क्या होता? डिवाइड हो रहा है यहाँ पर। अंडरस्टूड। तो x equal to nine by nine, nine one ज़ा नाइन वन ज़ा, एक्स वैल्यू इज वन.
समझ में आया? तो नेक्स्ट क्वेश्चन 0.57 बार, तो ये कितने नंबर्स के ऊपर बार है? टू नंबर्स के ऊपर बार है। यहाँ पर वन नंबर के ऊपर बार था इसलिए टेन से इंटू करे थे, लेकिन यहाँ पर टू नंबर्स के ऊपर बार है तो ये क्वेश्चन में अपन कितने किससे इंटू करते हैं? हंड्रेड से इंटू करते हैं। Understood? Let x equal to zero point five seven five seven, this is our equation one. तो हियर पीरियोडिसिटी कितनी है यहाँ पर? टू है। टू क्यों है? टू नंबर्स के ऊपर बार है इसलिए पीरियोडिसिटी इज टू बोल के लिख रहे हैं। अगर यहाँ थ्री नंबर्स के ऊपर बार रहा तो पीरियोडिसिटी इज थ्री बोल के लिखते हैं। Understood? Equation one multiplying both side with hundred. Hundred से क्यों कर रहे हैं? क्योंकि टू नंबर्स के ऊपर बार रहने से अपन इसको हंड्रेड से इंटू कर रहे हैं। ओके, तो हंड्रेड को किससे इंटू कर रहे हैं? इक्वेशन वन को इंटू कर रहे हैं। Hundred into x equal to zero point five seven five seven five seven into hundred. तो hundred into x hundred x five seven बोले तो यहाँ पर कितने जीरोस हैं? टू जीरोस है। तो कितने नंबर्स के बाद पॉइंट आना? टू नंबर्स के बाद five seven point five seven five seven. This is our equation two. तो अब नेक्स्ट स्टेप क्या कर रहे थे अपन? Two minus one, equation two में से वन निकाल देना। तो हंड्रेड एक्स में से वन एक्स गया तो आपके पास हंड्रेड चॉकलेट्स हैं, तो वो हंड्रेड चॉकलेट्स में वन चॉकलेट आप आपके फ्रेंड को दिए तो नाइन्टी नाइन चॉकलेट्स है आप लोग। वैसे यहाँ हंड्रेड एक्स में से वन एक्स निकाल तो कितने बचते? नाइन्टी नाइन एक्स बचता, ठीक है ना। तो फिफ्टी सेवन, तो x equal to ninety nine, x equal to fifty seven by ninety nine. ये कैसा हुआ? एल एच एस में नाइन्टी नाइन है, आर एच एस में फिफ्टी सेवन है, तो मैं एल एच एस का ninety nine R H S में लेके जा रही हूँ। तो एल एच एस में नाइन्टी नाइन मल्टीप्लाई हो रहा तो आर एच एस में क्या होता? वो डिवाइड होता। तो fifty seven by ninety nine x equal to, okay, अगर अपन कैंसिल करें तो कितना आ रहा है value? Nineteen by thirty three. Three के टेबल में कैंसिल कर रहे हैं अपन, ठीक है, three nineteen three thirty three. Okay, so third question क्या है? Third question find x plus y division x minus y. तो एक्स और वाई की वैल्यू दे दिया अपन को, उसको इसमें कन्वर्ट करके सॉल्व करो बोल के बोला। तो एक्स की वैल्यू क्या है? फर्स्ट एक्स की प्लेस पे क्या लिखना है? Five by two plus plus y की वैल्यू क्या है? माइनस थ्री, तो minus three by four plus five by two minus minus of minus three by, यहाँ पर देखें plus into minus minus, minus into minus plus, तो five by two minus three by two का एलसीएम करना, टू कामा फोर का एलसीएम कितना होता? फोर आता है। एलसीएम कितना आया? फोर। तो फोर, तो फाइव के टेबल फाइव इंटू टू के टेबल में फोर का बाद कितने बार आता, कब आता? टू टू ज़ा फोर माइनस थ्री, तो थ्री, तो फोर, फोर के टेबल में फोर कितने बार आता? वन बार आता। ओके, ये भी सेम एज इट इज ऐसे ही, फाइव टू ज़ा ten minus three into one three By four divided by ten plus three by four, ten में से थ्री गए तो seven by four divide division thirteen by four. तो मैं क्या कर रही हूँ, डिवीजन का सिंबल निकाल के इंटू में कन्वर्ट करें तो क्या होता, न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर में चेंज होता, डिनोमिनेटर न्यूमिनेटर में चेंज होता। पर ये नीचे का ऊपर जाता नंबर, ऊपर का नीचे आता। Okay, seven by four into four by thirteen, तो फोर फोर कैंसिल, बचा कितना सेवन बाई थर्टीन। तो इसमें सेकेंड वन क्या है, x equal to one by four. Same ये इक्वेशन में क्या करना है, x equal to one by four डालना, y equal to three by two डालना, सेम ऐसे एज इट इज़ करना, ठीक है ना। अंडरस्टूड। तो आंसर कितना आता अपन को, सेवन बाई फाइव आता। आप लोग ट्राई करो ये। Okay, fourth fourth question, divide the sum of minus thirteen by five and twelve by seven by the product of minus thirteen by seven and minus one by two. तो क्या करना है अपन को, फर्स्ट सम ऑफ, सम मतलब प्लस करना, माइनस थर्टीन बाई फाइव और ट्वेल्व बाई सेवन को प्लस करना, उसके बाद product of, product means multiply करना, minus thirteen by seven and minus one by two को क्या करना है, एक दूसरे को मल्टीप्लाई करना है। उसके बाद क्या करना है, ये जो आंसर्स आते हैं इनको एक दूसरे को डिवाइड करना है, ठीक है ना। First sum of minus thirteen by five plus twelve by seven देखेंगे, ठीक है। तो minus thirteen into seven plus twelve कैसा करें, फाइव बाई फाइव और सेवन का एलसीएम कितना होता है, फाइव सेवन ज़ा thirty five, okay, minus thirteen into, तो फाइव के टेबल में थर्टी फाइव कब आता, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव प्लस फिर ट्वेल्व, तो सेवन के टेबल में थर्टी फाइव कब आता, सेवन फाइव ज़ा thirty five, okay, minus thirteen into seven, thirteen into seven करें तो कितना होता अपन को, नाइन्टी वन आता, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, तो एलसीएम कितना आया था अपन को, थर्टी फाइव, तो minus ninety one into sixty करें तो कितना आता अपन को, plus plus sixty, minus ninety one में से सिक्सटी निकाले तो कितना बचता, minus thirty one by thirty. ये क्या है अपना सम ऑफ, तो प्लस का आंसर है। नेक्स्ट क्या करो बोला, product of minus thirteen thirteen by seven and minus one by two. तो यहाँ पर करिए प्रोडक्ट मीन्स मल्टीप्लाई करना, minus thirteen by seven into minus one by two. तो मैं इनको क्या करना है, only minus thirteen into one, thirteen one ज़ा one, minus into minus plus thirteen by seven into two, seven two ज़ा फोर्टीन, थर्टीन बाई फोर्टीन। तो अब क्या करना है, ये आंसर को ये आंसर को एक दूसरे को डिवाइड करना, minus thirty one by thirty five divided by thirteen by fourteen. तो इसको ये सिंबल निकाल के इंटू में करना तो क्या करना है, नीचे की वैल्यू ऊपर जाती और ये डिनोमि न्यूमिनेटर ऊपर जाता, डिनोमिनेटर नीचे आता, ओके। तो क्या होता है यहाँ पर फोर्टीन बाई थर्टीन होगा, तो ये क्या टू टू के टेबल में कट, सॉरी सेवन के टेबल में कट कर रहे हैं, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। ओके, तो कितना बचा minus sixty two by sixty five. Answer कितना आया minus sixty two by sixty five. तो next coming to our next question, question number is five. If two by two by five of a number exceeds one by seven of the same number by thirty six, find the number. तो क्या बोला अपन को two by five of a number, ये क्या है एक नंबर है, तो इसको क्या करना फर्स्ट एक्स से इंटू करना, x into two by five two x by five, one by seven of a number, इसको वन बाई सेवन को क्या करना फिर एक्स से इंटू करना, x into one by seven, x by seven, x is number बोला, एक्स इज नंबर बोला तो ये नंबर को क्या करना ये थर्टी सिक्स को प्लस करना, ठीक है। Two x by five equal to x by x by seven plus thirty six. तो क्या कर रही हूँ मैं एक्स एक्स के वैल्यूज़ एक साइड लिख रही हूँ, ये क्या है आर एच एस में प्लस में है, अगर ये एल एच एस में आया तो माइनस हो जाता, two x by five minus x by seven equal to thirty six. अब देखिए इन दोनों का एलसीएम कितना होता है फाइव सेवन ज़ा thirty five, two x into five के टेबल में थर्टी फाइव कब आता टू फाइव सेवन ज़ा thirty five minus x into seven के टेबल में थर्टी फाइव कब आता सेवन फाइव ज़ा thirty five equal to thirty six, two x two से टू सेवन ज़ा fourteen, fourteen x minus five x by thirty five equal to thirty six. तो फोर्टीन में से फाइव गए तो कितने बचते nine, nine x by thirty five equal to thirty six. Nine x ऐसे ही लिख रही हूँ मैं, ये थर्टी फाइव को क्या कर रही हूँ आर एच एस में भेज रही हूँ, यहाँ पर ये डिवाइड हो रहा है, यहाँ पर जाके क्या होता है मल्टीप्लाई होता है, thirty six into thirty five. तो nine x equal to one thousand two hundred and sixty, x equal to one thousand two hundred and sixty by nine. तो क्या हो रहा है यहाँ पर एल एच एस का जो नाइन है वो आर एच एस में आके डिवाइड हो जा रहा। ओके, तो नाइन वन ज़ा नाइन वन फोर्टी ज़ा, तो एक्स की वैल्यू कितनी है अपन को वन फोर्टी। तो आप लोगों को क्या करना है फर्स्ट क्वेश्चन से, आपको फर्स्ट क्वेश्चन से पूरा ये आप लोगों के नोटबुक्स में लिखना है और मेरे को सेंड करना है। ओके, ग्रुप में सेंड करना है, ये आप लोगों को लिखना है और सेंड करना है। आप लोगों को सेकेंड क्वेश्चन में थर्ड वन और फोर्थ वन होमवर्क प्रॉब्लम है ma'am. Okay, today's class is over, thank you students.